Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 514 पर आ जाइए UPPCS के लिए पाँच सौ चौदहवें नंबर का टेस्ट है और इस टेस्ट में हम प्रैक्टिस करने वाले हैं World Geography के प्रश्नों पर। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद, सोचना अपना भी कि आंसर क्या हो सकता है। Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो प्रश्न क्रमांक संख्या एक का उत्तर दीजिए। तो अफगानिस्तान का हेलमंद प्रांत किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तंबाकू, अफीम, गेहूं या कपास? देखिए इस तरह के प्रश्न, ठीक है, कुछ खास होगा हेलमंद प्रांत में तभी तो एग्जाम में पूछा हुआ। गेहूं, चावल, सरसों, मक्का, कपास तो सभी जगह उगती है। ठीक है, बताइए इनमें से क्या है। अफगानिस्तान जो भारत का पड़ोसी देश है उसका हेलमंद प्रांत अफीम की खेती के लिए प्रसिद्ध है। बी है इसका आंसर। तो हेलमंद अफगानिस्तान के दक्षिण में स्थित है। क्षेत्रफल के आधार पर यह अफगानिस्तान का सबसे बड़ा प्रांत है। हेलमंद प्रांत का कुल क्षेत्रफल है अट्ठावन हज़ार पाँच सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर। यह विश्व का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक क्षेत्र है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। और विश्व के कुल उत्पादन की पिछहत्तर प्रतिशत अफीम जो है अफगानिस्तान के हेलमंद प्रांत में उत्पादित की जाती है। एक संधि है जिब्राल्टर संधि, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की पालतू, ठीक है, किन दो देशों को अलग करती है ये? ठीक है, किन दो देशों को अलग करती है और किन को जोड़ती है ये भी बड़ा पूछते हैं। तो अलग किन किन को करती है बताइए पहले तो। ये स्पेन जरूर आएगा इसमें, स्पेन के साथ क्या आएगा? अल्जीरिया आएगा, मोरक्को आएगा। मोरक्को और स्पेन को अलग करती है, ठीक है। तो जिब्राल्टर जल संधि जो है यूरोपीय देश स्पेन और अफ्रीकी देश मोरक्को को अलग करती है और जोड़ती है किन किन को है? भूमध्य सागर को अटलांटिक सागर से जोड़ती है। ठीक है, मेडिटेरियन सी को अटलांटिक महासागर कर देते हैं ना इसको तो, ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। गुआनो नामक प्राकृतिक उर्वरक किस क्षेत्र में पाया जाता है? गुआनो नामक प्राकृतिक उर्वरक किस क्षेत्र में पाया जाता है? अटाकामा डेजर्ट में या पेरू के तटीय क्षेत्र में? पेरू के तटीय क्षेत्र में पाया जाता है ये। तो गुआनो नामक उर्वरक में नाइट्रेट की मात्रा बहुत अधिक होती है। यह भूमि के लिए अत्यधिक उपजाऊ होता है। इसका इस्तेमाल पेरू के द्वीप व तटीय क्षेत्रों में किया जाता है। गुआनो उर्वरक, अधिकतम मात्रा इसमें नाइट्रेट की। प्रश्न क्रमांक संख्या फोर पर आ जाइए। इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं UPPCS में। वन कटाव के परिणाम क्या हो सकते हैं? मृदा अपरदन में वृद्धि हो सकती है क्या? भूमिगत जल का भंडारण हो सकता है क्या? आकस्मिक बाढ़ आ सकती है क्या? बताइए। वनों को काटोगे तो मिट्टी, ठीक है, मृदा अपरदन तो होगा ही होगा, आकस्मिक बाढ़ भी आएंगी, ठीक है। भूमिगत जल का भंडारण यानी ग्राउंड वाटर जो है वो बढ़ेगा, बढ़ता नहीं है, घट जाता है, ठीक है। तो दूसरा वाला तो होगा नहीं, पहला और तीन हो जाएगा।
तो अत्यधिक मात्रा में वन कटाव के कारण मृदा अपरदन की दर जो है काफ़ी बढ़ जाती है, क्योंकि वनस्पति ना होने के कारण मृदा की पकड़ कमज़ोर हो जाती है। जो जड़ें पकड़े रहती है ना मिट्टी को, बनी होंगे, बन ही नहीं होंगे तो मिट्टी कैसे पकड़ में आएगी, कैसे जकड़ में आएगी, ठीक है, आराम से कट जाएगी ना वर्षा से। देखिए वर्षा के समय में वनस्पति ना होने के कारण, ठीक है, वर्षा का जल भूमि में पूरी तरह रिस ही नहीं पाएगा, ठीक है, जिससे आकस्मिक बाढ़ आएंगी। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। ओरोजेनिक बल किसका निर्माण होता है? ओरोजेनिक बल से block mountain, fold mountain, relict mountain या तीनों भी हो सकते हैं, बताइए। ओरोजेनिक बल निर्माण करता है ब्लॉक पर्वत का, फोल्ड पर्वत का, ठीक है, block mountain, fold mountain, relict mountain नहीं, केवल पहला और दूसरा इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ओरोजेनिक बल के कारण, ठीक है, वालन, भ्रंशन और क्षेपण प्रक्रिया द्वारा ब्लॉक पर्वत और फोल्ड पर्वत का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। उत्तरी अमेरिका की कौन सी मुख्य नदियां रॉकी पर्वत श्रेणी से निकलती हैं? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। नॉर्थ अमेरिका की कौन कौन सी नदियां हैं जो रॉकी पर्वत श्रेणी से निकलती है? मिसौरी निकलती है, कोलोरेडो निकलती है, कोलंबिया भी निकलती है, मिसिसिपी नहीं निकलती। दो चार दो तीन पाँच, एक से कितने एलिमिनेट होते? एक से तो सारा मिल जाता आपको आंसर, ठीक है, दो तीन पाँच। तो मिसौरी नदी की बात करेंगे पहले, उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, पश्चिमी मोंटाना से निकलती है, ठीक है। और कोलोराडो की अगर बात करें तो कोलोराडो की लंबाई है एक हज़ार चार सौ पचास किलोमीटर। ये है अमेरिका और मैक्सिको में प्रवाहित होती है, ठीक है। मिसौरी उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। बात करें कोलंबिया नदी की तो कोलंबिया कनाडा में ब्रिटिश कोलंबिया से निकलती है। यह नदी अमेरिका और कनाडा में बहती है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित स्थानीय पवनों व उनके क्षेत्र का सही मेल कीजिए। एक मिस्ट्रल है, सिरोको है, चिनूक है, हरमट्टन है, इंपॉर्टेंट है, सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, चारों की चारों। बताइए कौन सा मिलान है इनका। मिस्ट्रल के सामने लिखा है मध्य फ्रांस और भूमध्य सागर, सिरोको के सामने उत्तरी अफ्रीका और दक्षिणी यूरोप, चिनूक रॉकी पर्वत श्रेणी यानी उत्तरी अमेरिका में, हरमट्टन मध्य अफ्रीका में। ये तो सारे के सारे सुमेलित हैं, ये तो सारे के सारे सुमेलित हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी सही हैं।
तो मिस्ट्रल की बात करेंगे, मिस्ट्रल पवन शीत व शुष्क वायु या शुष्क पवन है जो फ्रांस और भूमध्य सागर के क्षेत्र में प्रवाहित होती है। सिरोको यह भूमध्य सागरीय पवन है जो सहारा रेगिस्तान या सहारा मरुस्थल से आती है। यह उत्तरी अफ्रीका और दक्षिणी यूरोप में बहती है। बात करें चिनूक की, तो चिनूक जो है उत्तरी अमेरिका में बहती है, इसे फोहन भी कहा जाता है। हरमट्टन पश्चिमी अफ्रीका में बहने वाली शुष्क व धूल युक्त पवन है। यह सहारा के दक्षिण से गिनी की खाड़ी तक बहती है। क्वेश्चन नंबर एट इंपॉर्टेंट है प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से एक्टिव वोल्केनो हैं, सक्रिय ज्वालामुखी हैं? Mount Kilimanjaro, Mount Cotopaxi, Mount Mauna Kea, बताइए। एक है माउंट स्ट्राम्बोली, और भी हैं। माउंट स्ट्राम्बोली सक्रिय ज्वालामुखी है, थंबनेल में प्रश्न पूछा है। यहाँ कोटोपैक्सी सक्रिय ज्वालामुखी एक्टिव वोल्केनो, मोनाकिया सक्रिय ज्वालामुखी है, माउंट किलिमंजारो सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है, ये सुप्त ज्वालामुखी है। एलिमिनेट करिए तो केवल दो और तीन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी। तो माउंट किलिमंजारो सुप्त ज्वालामुखी है, इसमें पिछले 400 वर्षों से कोई विस्फोट या उद्गार नहीं हुआ है। माउंट कोटोपैक्सी की बात करें तो प्रशांत महासागर में स्थित रिंग ऑफ फायर का हिस्सा है ये। यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है, अंतिम बार इसमें विस्फोट हुआ था 1940 में। मोनाकिया की बात करें तो मोनाकिया ज्वालामुखी अमेरिका के हवाई द्वीप में स्थित है। अंतिम बार इसमें उद्गार हुआ था या विस्फोट हुआ था 24 मार्च उन्नीस सौ चौरासी से, ठीक है, से यहाँ आएगा 15 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी के बीच में सक्रिय था ये। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। पैरासेल द्वीप, पैरासेल द्वीप और स्पेट्री स्प्रेटली स्प्रेटली स्पेटली द्वीप जो है किन देशों के बीच विवाद है, बताइए। पैरासेल द्वीप वे स्प्रेटली द्वीप को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद है? ताइवान, चीन, वियतनाम। चीन में है और है वियतनाम में और ताइवान में भी, तीनों के तीन में। और दक्षिण चीन सागर मुद्दा है इसका, ठीक है, डी है इसका आंसर, वन टू थ्री सभी में। तो पैरासेल द्वीप जो है, पैरासेल द्वीप समूह दक्षिण चीन सागर में स्थित है। इस क्षेत्र में चीन का नियंत्रण है, परंतु वियतनाम और ताइवान भी इस क्षेत्र पर अपना दावा व्यक्त करते हैं। यह द्वीप पंद्रह हज़ार वर्ग किलोमीटर के समुद्री क्षेत्र में फैले हुए हैं, ठीक है, जबकि द्वीपीय क्षेत्र जो है सात दशमलव सात पाँच वर्ग किलोमीटर है।
क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृति अपरदनात्मक है? कौन कौन सी स्थलाकृतियां हैं जो अपरदनात्मक हैं? इंसेलबर्ग, लोएस, जयुंगे, बुट्टेस। बताइए। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, इस तरह के प्रश्न यूपीएससी में भी पूछे जाते हैं। इंसेलबर्ग एक अपरदनात्मक स्थलाकृति है और जयुंगे है और बुट्टेस है, लोएस नहीं है। लोएस निक्षेप से बनती है, निक्षेप से। तो दो क्या एलिमिनेट कर पाता? बिल्कुल कर पाता, आंसर मिल जाता, एक तीन चार। तो बात करें लोअस की, लोएस जो है, लोएस का निर्माण निक्षेप से होता है, जबकि इंसेलबर्ग, जयुंगे और बुटेस का निर्माण जो है वो अपरदन के कारण होता है। किसी एकांत स्थल पर उभरी हुई चोटी को कहते हैं इंसेलबर्ग। ठीक है, जयुंगे का निर्माण पवन के द्वारा किए जाने वाले अपरदन से होता है। कठोर चट्टान की ऊपरी परत का अपरदन होने से जो है बुट्टेस का निर्माण होता है स्थलाकृति। ये स्थलाकृतियों के नाम है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका उत्तर पता होगा आपको। हिमालय लगाकर गलत मत कर दीजिएगा इसको। इसका उत्तर है एंडीज पर्वत श्रेणी दक्षिण अफ्रीका की, दक्षिण अमेरिका की। ठीक है, तो एंडीज पर्वत श्रृंखला जो है दक्षिण अमेरिका में Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Argentina और चिली में स्थित है। ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि किन देशों में फैली है एंडीज पर्वत श्रृंखला। ठीक है, ब्राज़ील देके गलत करा सकता है। तो Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Argentina और चिली में है। इस पर्वत श्रृंखला की लंबाई है लगभग सात हज़ार किलोमीटर, इसकी चौड़ाई है लगभग पाँच सौ किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से विश्व का सबसे संकरा जलडमरू मध्य कौन सा है? विश्व का सबसे संकरा जलडमरू मध्य है इनमें टार्टर जलडमरू मध्य, ऑप्शन नंबर ए। तो टार्टर जलडमरू मध्य जो है विश्व का सबसे शर्करा या संकरा जलडमरू मध्य, संकरा ही है, ठीक है, शर्करा तो बॉडी के अंदर वाली होगी ना, ग्लूकोज शर्करा। देखिए इसकी चौड़ाई है मात्र सात दशमलव तीन किलोमीटर टार्टर की। यह जलडमरू मध्य प्रशांत महासागर में स्थित है। ठीक है, यह रूस के सखालिन द्वीप को एशिया से अलग करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। क्षारीय व खारी मिट्टी की विशेषता क्या है? क्षारीय खारी मिट्टी सूखाग्रस्त क्षेत्र में पाई जाती है। जिप्सम का उपयोग करके क्षारीय खारी मिट्टी को पुनः उपजाऊ बनाया जा सकता है। बनावट में यह रेतीली लोम की तरह होती है। सही है क्या?
क्षारीय व खारी मिट्टी सूखाग्रस्त क्षेत्रों में नहीं पाई जाती, गलत है पहला स्टेटमेंट। जिप्सम का उपयोग करके उन्हें इनको पुनः उपजाऊ बनाया जा सकता है, सही है। बनावट में रेतीली लोम की तरह होती है, भी सही है। पहले से एलिमिनेट आंसर मिलता क्या? बिल्कुल मिल जाता, दो और तीन। तो क्षारीय मृदा उस प्रकार की मृदा या मिट्टी को कहते हैं जिसमें क्षार एवं लवण विशेष मात्रा में पाए जाते हैं। शुष्क जलवायु वाले स्थानों में यह लवण श्वेत या भूरे श्वेत रंग के रूप में मृदा पर जमा हो जाती है। यह मृदा या मिट्टी पूर्णतः अनुपजाऊ या ऊसर होती हैं, ठीक है। और इसमें शुष्क क्षेत्र में, इसमें शुष्क ऋतु में कुछ लवणप्रिय पौधों के अलावा अन्य किसी प्रकार की वनस्पति नहीं देखने को मिलती। इस तरह की मिट्टी आपको मिलेगी उत्तर प्रदेश में, पंजाब में और महाराष्ट्र में। तो पहला वाला गलत है, ठीक है। अब देखिए, क्षारीय व खारी मिट्टी को जिप्सम के उपयोग से पुनः उपजाऊ बनाया जा सकता है और बनावट में यह रेतीली लोम होती है। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। एगुलस अंतरीप किन दो महासागरों को अलग करता है? एगुलस अंतरीप किन दो महासागरों को अलग करता है? अटलांटिक महासागर व हिंद महासागर को, ठीक है। तो हिंद यहाँ लेकिन प्रशांत नहीं है तो एलिमिनेट हो जाएगा। अटलांटिक है लेकिन हिंद नहीं है तो एलिमिनेट हो जाएगा। आर्कटिक है, अटलांटिक है, आर्कटिक नहीं चाहिए तो एलिमिनेट हो जाएगा। सी सही है। तो एगुलस अंतरीप दक्षिण अफ्रीका के वेस्टर्न कैप में स्थित चट्टानी क्षेत्र है। यह दक्षिण अफ्रीका का सबसे दक्षिणी छोर है। यह हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर को अलग करता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। तिब्बत का पठार पठारों की श्रेणी से संबंधित है। बताइए पठारों की किस श्रेणी से संबंधित है? ये तो ल्यूसेंट पढ़ी होगी तब भी इसका उत्तर मिल जाएगा आपको। बताइए, विच्छेदित पठार है, ज्वालामुखी पठार है, महाद्वीपीय पठार है या फिर इंटर माउंटेन पठार है, मतलब अंतरा पर्वतीय पठार। ए है इसका आंसर। तो अंतरा पर्वतीय पठार यानी इंटर माउंटेन प्लेटू, ऐसे पठार जो है वो चारों ओर से घिरे रहते हैं। उदाहरण के तौर पर तिब्बत का पठार, बोलीविया का पठार और पेरू का पठार। देखिए तिब्बत का पठार जो है मध्य व पूर्व एशिया में स्थित है। इसकी लंबाई है 2500 किलोमीटर और चौड़ाई है इसकी 1000 किलोमीटर और यह 2,50,000 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। तिब्बत का पठार कभी-कभी दुनिया की छत कहकर भी पुकारा जाता है, ठीक है। इस पठार में तिब्बत का अधिकांश भाग आता है और चीन का इसमें पश्चिमी हिस्सा आता है और भारत में केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का हिस्सा इसमें शामिल है। तो पंद्रह प्रश्न थे ये World Geography के, इनकी प्रैक्टिस कम से कम एक बार तो कर ही लीजिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। Telegram चैनल से जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक है, आप एक लाइक कर सकते हो, टेस्ट सीरीज पसंद आती है तो। धन्यवाद।